हेलो, मैं हूं नीतू कुमार और आप देख रहे हैं E24 और News24 का Social Media प्लेटफॉर्म। आज बात करेंगे Bollywood की उन ऐक्ट्रेसेस की जिन्होंने शादीशुदा मर्दों से प्यार तो किया लेकिन कभी उनकी शादी नहीं हो पाई। तो चलिए शुरुआत करते हैं आशा पारेख से। आशा पारेख जो है 50 और 60 के दशक में जो है Bollywood में वो छाई हुई थी। बहुत सारी हिट फिल्में उनके नाम है, हिट मशीन कहलाती थी। Bollywood के कई सारे एक्टर्स के साथ उन्होंने काम किया लेकिन उनका नाम किसी एक्टर के साथ जुड़ा नहीं, ना ही किसी अपने को स्टार के साथ उनका अफेयर रहा। आशा पारेख के बारे में कहा जाता है कि वो जो है अपने फिल्म के प्रोड्यूसर नासिर हुसैन पे फिदा थी। नासिर हुसैन ने ही आशा पारेख को फिल्मों में लॉन्च किया था, कह सकते हैं उनका करियर एक तरह से उन्होंने ही बनाया था। नासिर हुसैन शादीशुदा थे और आशा पारेख ने उनके नाम पर जो है उनके उनके प्यार में वो इस तरह से थी कि उन्होंने दोबारा शादी नहीं की। इस बात का उल्लेख जो है उन्होंने अपनी बायोग्राफी में भी किया था कि कहीं ना कहीं वो नासिर हुसैन के इतने करीब थी कि दोबारा उन्होंने अपनी ज़िंदगी में किसी और को आने नहीं दिया और आशा पारेख जो है ताउम्र कुंवारी रह गई। अब वो अठहत्तर साल की हैं और उन्होंने शादी नहीं की। अब बात करते हैं तब्बू की। तब्बू जो है नागार्जुन के प्यार में थी। तब्बू आपको पता ही होगा नब्बे के दशक में लॉन्च हुई थी, रुक रुक गर्ल के नाम से मशहूर हुई थी। बहुत सारी हिट फिल्में उनके खाते में हैं, नेशनल अवार्ड उनके खाते में है, लेकिन तब्बू का नाम जो है Bollywood की मैरिड ऐक्ट्रेसेस की लिस्ट में नहीं आता है। तब्बू का कभी नागार्जुन से अफेयर रहा और उसके बाद उनसे उनकी शादी नहीं हो पाई, तो अब पचास साल की उम्र में भी तब्बू जो है कुंवारी है, उन्होंने शादी नहीं की। Bollywood की ऐसी ऐक्ट्रेसेस की लिस्ट बहुत लंबी है जिसमें जो है Bollywood ऐक्ट्रेसेस ने किसी शादीशुदा शख्स से दिल लगाया और उसके बाद जो है उन्होंने शादी कभी नहीं की, वो ताउम्र जो है कुंवारी रही। इस लिस्ट में जो है आपको बताएं नगमा का भी नाम आता है। नगमा जो कि नब्बे के दशक में Bollywood में लॉन्च हुई थी, सलमान खान के साथ उन्होंने फिल्म बागी में काम किया था। बाद के दिनों में भी कई सारी उनकी फिल्में आई लेकिन उनका करियर बहुत ज़्यादा चमक नहीं पाया। नगमा के बारे में कहा जाता है कि कभी उनकी लाइफ में जो है सौरभ गांगुली थे, सौरभ गांगुली से वो प्यार करती थी और सौरभ गांगुली भी उनके प्यार में थे, लेकिन वो शादीशुदा थे और अपने परिवार को वो जो है तोड़ना नहीं चाहते थे और इस वजह से दोनों की शादी नहीं हो सकी। नगमा का नाम जो है रवि किशन से भी जुड़ा। रवि किशन जो भोजपुरी cinema के सुपरस्टार थे, नगमा ने भी भोजपुरी फिल्मों में काम किया था और कहा जाता है कि दोनों प्यार में पड़ गए थे, लेकिन यहाँ भी रवि किशन शादीशुदा थे और ऐसे में जो है नगमा ने फिर कभी शादी नहीं की। और अब बात करते हैं अमीषा पटेल की। अमीषा पटेल जो है ऋतिक रोशन के साथ वो Bollywood में लॉन्च हुई थी। Bollywood के किसी एक्टर से तो उनका बहुत ज़्यादा नाम नहीं जुड़ा, लेकिन विक्रम भट्ट के साथ उनका नाम जुड़ा। विक्रम भट्ट के साथ लंबे समय तक उनका अफेयर रहा, दोनों लिव इन में भी रहे और अमीषा से पहले जो है जुड़ने से पहले वो सुष्मिता सेन के प्यार में थे और विक्रम भट्ट ने जो है उससे पहले जो है अपनी वाइफ को छोड़ दिया था, अपनी बेटी को छोड़ दिया था और Bollywood ऐक्ट्रेसेस के चक्कर में कह सकते हैं उन्होंने अपना परिवार तोड़ दिया था। विक्रम भट्ट के प्यार में पड़ने के बाद भी अमीषा के कई लिंकअप्स हुए, लेकिन किसी से भी उनकी शादी नहीं हुई और अमीषा पटेल जो है चालीस की उम्र पार कर चुकी हैं, लेकिन उन्होंने भी अब तक शादी नहीं की है। ऐसी ऐक्ट्रेसेस की लिस्ट में सुष्मिता सेन का भी नाम आता है। सुष्मिता सेन ने भी Bollywood के या फिर बहुत सारे ऐसे सेलेब्स को डेट किया जो पहले से शादीशुदा थे। बहुत सारे ऐसे नाम उनकी लिस्ट में आए, करीब 10-12 लोगों के साथ सुष्मिता सेन का नाम जुड़ा। विक्रम भट्ट के साथ भी वो रिलेशनशिप में थी, लेकिन सुष्मिता सेन जो है वो भी अब तक कुंवारी हैं, उन्होंने शादी नहीं किया। शमिता शेट्टी जो कि शिल्पा शेट्टी की बहन के तौर पे ज़्यादा मशहूर हैं, उनका भी कई लोगों के साथ लिंकअप रहा, लेकिन शमिता ने भी शादी नहीं की और वो जो हैं 40 साल की उम्र पार कर चुकी हैं और अब तक वो कुंवारी हैं। इसी तरह काजोल की बहन जो है तनिषा, तनिषा के भी बहुत सारे अफेयर्स रहे। कभी उनका नाम जो है उदय चोपड़ा से जुड़ा तो कभी अरमान कोहली के साथ उनके अफेयर की चर्चा हुई, लेकिन तनिषा ने भी जो है कई अफेयर्स के बाद जो है वो अब भी कुंवारी हैं। उनकी लाइफ में अभी कौन है इस बात का पता नहीं, लेकिन वो अब भी जो है सिंगल हैं, उन्होंने शादी नहीं की। तो Bollywood में ऐसी ऐक्ट्रेसेस की बहुत लंबी लिस्ट है जिन्होंने जो है या तो किसी के प्यार में पड़कर शादी नहीं की या फिर उनको कोई ऐसा मिस्टर परफेक्ट मिला नहीं जिसके साथ वो सात फेरे ले सके।